जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ 26 अगस्त वाले दिन सुबह उठते ही कपूर पर जला दें ये चार चीज़ इस मंत्र को बोलते हुए। जी हाँ भक्तों, मैं चार चीज़ें बताऊंगी जो आपको कपूर पर जलानी है, ठीक है, और साथ में आपको मंत्र बोलते हुए ही जलानी है। अगर आप इस कार्य को करते हैं सुबह उठते ही 26 अगस्त के दिन, माँ काली स्वयं सिद्ध करेगी सब कार्य आपके। जो जो कार्य आप लोगों के रुक रहे हैं या किसी भी तरह की कोई अड़चन, रुकावट, या मान लीजिए ऐसा है कि पहले आपके कार्य सफल होते थे लेकिन कुछ समय से पता नहीं ऐसा क्या हो गया है कि किसी भी शुभ कार्य के लिए जाते हैं तो वो काम बनता ही नहीं है, और बन भी रहा होगा तो बनते बनते किसी भी अड़चन, किसी भी वजह के कारण वो का, काम जो होता है वो वहीं के वहीं बिगड़ जाता है। तो अगर आपके साथ ये सब चीज़ें हो रही हैं तो अब आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए होने वाली है। आज मैं आपको एक ऐसा कार्य बताने जा रही हूँ माँ काली का। 26 अगस्त के दिन अगर आप अपनी देवी या देवता के नाम से उनकी प्रिय चीज़ें उन्हें चढ़ाते हैं, अगर प्रिय चीज़ें भी नहीं चढ़ा रहे हैं तो ये चार चीज़ें जो जो मैं वीडियो में बताऊंगी, ये चीज़ें भी अगर आप अपने देवी या देवता के नाम से चढ़ाते हैं तो आपके देवी देवता स्वयं सिद्ध करेंगे आपके सब कार्य। जीवन में कभी भी किसी भी कार्य में आपके दोबारा से रुकावट नहीं आएगी जब आप ये वाला कार्य करेंगे। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से सब कुछ पूरी जानकारी के साथ आपको बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। 26 अगस्त को सोमवार का दिन है और महाजन्माष्टमी है। सभी भक्त कृष्ण जी के जन्माष्टमी का त्यौहार मनाते हैं। तो ये जो पावन दिन होते हैं, इन दिनों में आप अपने कोई भी कार्य अपने देवी देवता से करा सकते हैं। अब देखिए, जितने भी भक्त काली माँ के हैं वो इस वीडियो को ज़रूर देख रहे हैं। अगर आप और किसी देवी देवता की मान्यता करते हैं तो आप अपने देवी देवता से भी अपने कार्य करा सकते हैं। और ये वीडियो खासकर मैंने उन भक्तों के लिए बनाई है जिनके कामों में रुकावट, अड़चनें आती हैं, उन सभी को बताने के लिए वीडियो बनाई है ताकि वो ये कार्य करें और उसके बाद जीवन में कभी भी उनके किसी कार्य में रुकावट नहीं आने वाली। सबसे पहले मैं आपको चार चीज़ें बता रही हूँ, क्या क्या चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल आपको करना है।
पहली चीज़ में आपको एक ले लेना है सूखा गोला, ठीक है। सूखा गोला जो नारियल होता है, पर आपको सूखा वाला लेना है। दूसरी चीज़ में आपको एक लेनी है लौंग और साथ में एक लेनी है आपको हरी इलायची, ठीक है। और साथ में आपको एक सुई ले लेनी है। सुई कितनी, पाँच रुपए की एक सुई आती है, लंबी वाली बड़ी, वो वाली सुई ले लेना, ठीक है। छोटी वाली से काम नहीं चलेगा, पाँच रुपए की एक जो आती है वो लेनी है आपको। तीसरी चीज़ में एक पान का पत्ता आपको ले लेना है, साबुत डंडी वाला। चौथी चीज़ में आपको एक लेनी है लाल चंदन की लकड़ी। लाल चंदन की लकड़ी आपको जल्दी से कहीं मिलेगी नहीं, ओरिजिनल वाली। जैसी भी अगर आपको लाल चंदन की लकड़ी मिल जाए कहीं से भी, बस आपको एक टुकड़ा मिल जाए वही काफ़ी है, ठीक है। एक टुकड़ा आपको लाल चंदन की लकड़ी का ले लेना है। अब देखिए, अगर आपको अपने कार्य सफल कराने हैं, अपने देवी देवता से चाहते हो कि आपके देवी देवता ये रुकावटें हटाएं, जो आपके कार्यों में रुकावटें आ रही हैं, तो ये कार्य आपको करना ही पड़ेगा, चाहे आप हंस के कर लीजिए, चाहे कैसे भी कर लीजिए, पर करना पड़ेगा। अब करना क्या है, सुबह उठते ही, जैसे ही आप सुबह उठेंगे, चाहे आपको इस बात पे ध्यान रखना है कि छब्बीस अगस्त के दिन आपको सुबह जल्दी उठना है, ये नहीं कि आप दस दस ग्यारह ग्यारह बारह बजे उठेंगे तो उसमें आपका कोई फ़ायदा नहीं होना है। सुबह जल्दी उठना है, चाहे और दिन आप कभी भी उठो उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन छब्बीस अगस्त के दिन सुबह उठना है पाँच बजे, ठीक है। पाँच बजे उठकर मुंह हाथ धोकर, रात्रि में आप पहले ही नहा लेना, ठीक है। रात्रि में नहा लेना, नहा के सो जाना, सुबह उठोगे मुंह हाथ धो के जल्दी इस कार्य को कर लेना। सबसे पहले आपको छः सात कपूर ले लेने, छः सात कपूर आपको किसी भी चीज़ में जला लेने हैं, जैसे कि कोई मट्टी का कोई खप्पर हो उसमें भी जला सकते हो, कोई हवन कुंड हो उसमें भी जला सकते हो, या कोई चूल्हा हो या कोई तसला हो उसमें भी आप कपूर को जला के एक एक करके माता के भोग देते रहो, ठीक है। ये जो मैं आपको बता रही हूँ कार्य काली माँ के भक्त भी कर सकते हैं, सभी देवी देवता के भक्त भी कर सकते हैं। जैसे ही आप कपूर जलाएंगे, माँ काली का सबसे पहले सूखा गोला भोग में देना है। मंत्र बोलते हो, मंत्र बोलना है ओम नमो नमो महाकाली, दोनों हाथ बजाए ताली, जा बैठी पीपल की डाली, शमशान में विराजने वाली, काली महाकाली कंकाली, दुहाई तुझे गुरु गोरखनाथ की, दुहाई तुझे ईश्वर मचंद्र नाथ की, ठीक है। ये मंत्र आपको बोलना है। बोलते हुए आपको एक एक करके सारी चीज़ें कपूर के ऊपर डाल देनी है। सबसे पहले गोला डालना, उसके बाद जो सुई आपने ली है, सुई में आपको एक लौंग, और जैसे सामने स्क्रीन पे आपको दिख रहा है एक लौंग सुई में घुसी हुई है, और साथ में एक हरी इलायची, ऐसी आपको सुई में घुसेड़ के ये आपको अग्नि में डाल देना है। उसके बाद जो पान का पत्ता है वो भी आपको साबुत ही डाल देना है और जो आपने लकड़ी ली है चंदन की वो भी आपको साबुत डाल देनी है मंत्र बोलते हुए। जो मैंने अभी आपको मंत्र बताया है, इस मंत्र को बोलते हुए एक एक करके सारी चीज़ें आपको कपूर पर जला देनी है। अब जब तक ये सारी चीज़ें कपूर पे जले ना, राख ना हो, तब तक आपको उस स्थान से उठना नहीं है। याद रखिएगा पहले, अगर आप उठ जाते हैं तो आपके कम कार्य सफल होंगे। मतलब ऐसा होगा आपके जीवन में कोई कार्य आपका सफल हो रहा है, कोई नहीं हो रहा है। अगर आप वहीं पर बैठे रहेंगे जब तक ये राख ना हो जाए तो समझ लीजिए जीवन में कभी कोई रुकावट नहीं आएगी। हर काम आपके सिद्ध करेगी माँ काली। हर कार्य आपके ऐसे होते चले जाएंगे, खुद आप अपने आँखों से चमत्कार देखेंगे। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता आपकी मनोकामनाएं पूरी करे।